राहुल गांधी में हाली में हुए अपने लदाख दोड़े का एक वीडियो सोचल मीडिया पर वारल किया है इस वीडियो को शेयर करते हुए कॉग्रिस के पूर्वराष्टे धक्ष राहुल गांधी ने कहा है कि भारत माता हर देश वासी की आवाज है उन्हें कहा कि वो इस के निशास्त प्रदेश की आवाज उठाते रहेंगे राहुल गांधी ने ये वीडियो ट्विटर यानी एक्स पर सांचा किया है उन्हें कहा कि मेरे पिता यानी पूर्वर प्रदार मतर राजिब गांधी ने एक बार मुझ से कहा था कि पैंगोंग जील प्रित्वी पर सबसे खुबसूरत जगों में से एक है तब से मैं हमेशा लद्दाख जाने के लिए उठ्सुक रहा हूँ मैंने अपनी भारत जोड़ो याता जाये रखी है और ऐसे में मैंने सोचा कि मोटर साइकल से लद्दाख जाने से बहतर क्या हो सकता है उन्हें निका कि इस यात्रा में सबसे औविश्वस्तिय खोज लद्दाखी लोगों का प्यार और विनम्रता थी लद्दाख के बारे में उनकी सहानुभूती और ज्यान बेजोड है और छेतर की भविश्य के विकास की कोई भी योजना उनके सुझाव पर आधारित होनी चाहिए कॉंग्रिस नेता के मताबिक लद्दाख भारत के मुक्टों में से एक है और दुनिया के सबसे महतुपून रणनितिक स्थानों में से एक है लोगों की आँखों में उनके साथ विश्वास खात होने का भाव देखकर मेरा दिल तूट गया उन्होंने दावा किया कि जब प्रधार मंद्रे ने हमारी भूमी पर चीन की कबजे के बारे में जूट बोला तो उन्होंने ठगा हुआ महसूस किया जब भाजपा सरकार अपने किसी भी बादे को पूरा करने में विफल रही तो उन्होंने ठगा हुआ महसूस किया बाइनाट से सांसद राहूल गांधी ने कहा कि एक सरकार को अपने सभी लोगों को सशक्त बनाना चाहिए और लद्दाख को सुशाशन की अवश्यक्ता है भारत माता प्रतेक भारत की आवाज है और मैं लद्दाख की आवाज को आगे बढ़ाने के लिए हर संभव प्रयास करूँगा भारत माता की जय कॉंग्रिस नेता राहूल गांधी ने कहा कि एक सरकार को अपने सभी लोगों को सशक्त बनाना चाहिए और लद्दाख को सुशाशन की आवश्यक्ता है भारत मता प्रतेक भारती की आवाज है और मैं लद्दाख की आवाज को आगे बढ़ाने के लिए हर संभव प्रयास करूगा भारत माता की जय कॉंग्रिस नेता राहूल गांधी इस साल अगस्त महीने में लद्दाख के दोरे पगय थे और लद्दाख दोरे के इस वीडियो को राहूल गांधी ने खुद अपने पेज पर भी शेयर किया है और कहा है कि मैं हमेशा लद्दाख जाने के लिए उच्छ रहा हूँ और हमेशा लद्दाख के लिए आवाज उठाता रहूँगा अमरुजाला अब आपके टीवी पर भी अपने स्मार टीवी पर यूट्यूब पर सर्च करें अमरुजाला चैनल सब्सक्राइब करें और देखें ताजा खबरें वो भी HD क्वालिटी में और हाँ बैल आइकन दमाना ना भूलें ताकि हर खबर हो आपके घर आमारुजाला निश्पक्ष निर्भी निरंदर